हिमाचल विधानसभा चुनाव को लेकर बिगुल बज चुका है। तमाम जो पार्टियां हैं वो अपनी अपनी तैयारियां हिमाचल में करती हुई नजर आ रही हैं। हमारे साथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष pratibha singh जी मौजूद हैं। मैम, आज बड़ी बैठक दिल्ली में होने जा रही है, सबकी निगाह इस बैठक पर है। केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक है, मैम आप भी इस बैठक का हिस्सा होंगी, किस तरीके से देखती हैं मैम, जिस तरीके से सभी की निगाहें हैं इस बैठक पर, क्या आज देर रात तक टिकट की घोषणा हो जाएगी?
लगता है ऐसा ही है कि हम लोग अंत्य निर्णय पर पहुंचेंगे और जो हमारे विनेबल कैंडिडेट्स है उस पर चर्चा होगी और उन्हीं नामों को हम आगे करेंगे जो सीट निकाल सकते हैं और जीत सकते हैं।
मैम, चुनावों की घोषणा हो चुकी है, समय बहुत कम बचा है, किस तरीके से देखती हैं मैम, क्योंकि अभी तक टिकटों की घोषणा नहीं है, हालांकि आज शाम को बैठक है, आप भी कह रहे हैं कि जल्द ही घोषणा हो जाएगी, तमाम जो कार्यकर्ता हैं वो ग्राउंड पर काम करते हुए कांग्रेस के नजर आ रहे हैं, किस तरीके से आप देखती हैं मैम?
ठीक है, वो तो काफ़ी टाइम से लगे हुए हैं, अपने अपनी फील्ड में सभी काम कर रहे हैं, बस उनको यही है कि अब फाइनल डिसीजन हो जाए और फाइनली हमारे टिकट्स कंफर्म हो जाए, then they will go and work in the field.
कल priyanaka gandhi Vadra की रैली थी, काफ़ी सपोर्ट कहीं ना कहीं हिमाचल की जनता का देखने को मिला, काफ़ी ज़्यादा भीड़ देखने को मिली। किस तरीके से देखते हैं मैम आप, क्योंकि लगातार आप लोग एक्टिव नज़र आ रहे हैं हिमाचल में, एक दूसरी तरफ बीजेपी रिवाज बदलने की बात कर रही है, आप किस तरीके से देखते
देखिए, जहाँ तक गांधी परिवार का सवाल है, गांधी परिवार के बहुत बड़े योगदान है himachal pradesh के लिए। आप सब जानते हैं वो श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी जिन्होंने himachal pradesh को अलग से एक राज्य का दर्जा दिया। वो भी लोग याद, लोगों के दिल में है, जहन में है, उनको पता है कि जब भी हमारे को कोई संकट आया या कोई हमने मांग केंद्र सरकार से करनी थी, उस वक्त यूपीए की सरकार थी, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने बहुत काम, जैसी जैसी हमारी डिमांड आई वो उन कामों को करते गए, चाहे वो आप रोहतांग टनल की बात लें, चाहे वो अन्य आईआईटी देने की बात है, मेडिकल कॉलेजेस देने की बात है, केंद्र सरकार ने हमारी बहुत मदद की है और इसमें नेहरू परिवार का, गांधी परिवार का बहुत बड़ा योगदान है, जो कि लोग जानते हैं। लोगों को ये विश्वास है कि हमने इस पार्टी को जिताना है और यही हमारा भला कर सकते हैं। जहाँ तक प्रियंका जी की बात है, वो भी उसी परिवार से संबंध रखती है। आप जानते हैं इनके परिवार से दो दो प्राइम मिनिस्टर्स रहे, इंदिरा जी रही, राजीव जी रहे, और उन्होंने देश की खातिर अपना बलिदान भी दिया है। इतना बड़ा बलिदान इस परिवार का है, तो क्या हम इस बात को भूल सकते हैं? कल प्रियंका जी आई, उनको आप देख ही रहे थे कि किस तरीके से लोग उमड़ उमड़ कर उस मीटिंग में भाग लेने के लिए आए। बहुत तादाद में लोग थे, जिससे ये लगता है कि लोग अब मन बना चुके हैं कि हमने कांग्रेस को आगे लाना है और कांग्रेस की सरकार himachal pradesh में बनानी है।
हैं? कांग्रेस के मैम मुख्य मुद्दे क्या रहेंगे? तमाम जो मुद्दे हैं, किन किन मुद्दों पर जो मुख्य मुद्दे हैं, बिंदु हैं, उस पर कांग्रेस ग्राउंड पर उतरेगी, लोगों के बीच जाती हुई नजर आएगी? मैम
देखिए, हमने अपनी मैनिफेस्टो में काफ़ी।
बात की, महिलाओं को आर्थिक रूप से उनको सशक्त करने की हमने बात की है। ओपीएस का बहुत बड़ा मुद्दा है, उसके लिए भी हमने आवाज़ उठाई और कहा कि जैसी हमारी सरकार बनेगी फर्स्ट कैबिनेट मीटिंग में हम उसका निर्णय लेंगे और तुरंत इसको लागू करेंगे।
बीजेपी की बात करें मैम, बीजेपी रिवाज बदलने की यहाँ पर बात कर रही है, किस तरीके से देखते हैं बीजेपी को? लगातार आम आदमी पार्टी भी हिमाचल में सक्रिय है, तो आम आदमी पार्टी
ये जो रिवाज बदलने की बात कर हिमाचल में क्यों लाना पड़ रहा है? बिकॉज अंदरूनी तौर से अब बीजेपी भी हिल चुकी है, उनको पता है कि हमारी जीत होने वाली नहीं है, इसलिए ये बार बार प्राइम मिनिस्टर को himachal pradesh में ला रहे हैं। हमें दुख है कि उनकी तरफ से कोई भी ऐसी घोषणा, आज आप जानते हैं himachal pradesh कितना आर्थिक बोझ सत्तर या सत्तर हजार करोड़ के कर्जे में दब, दबा हुआ है, उसके लिए भी प्राइम मिनिस्टर ने कोई आश्वासन नहीं दिया, ये नहीं कहा कि आर्थिक तौर पे मैं himachal pradesh की मदद करूंगा, और ना ही उन्होंने कोई और ऐसी बड़ी बात की है जिससे लोगों को ये विश्वास हो कि ये सरकार हमारी मदद करेगी। इन्होंने किया, पाँच सालों में ना किया ना करेंगे। अब तो वो वक्त आ गया जब लोगों ने मन बना लिया है और congress को दोबारा सत्ता में लाने के लिए लोग आतुर हैं।
आम आदमी पार्टी को आप, आखिरी सवाल है कि आम आदमी पार्टी को आप हिमाचल में कहाँ पर देखती हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेता लगातार हिमाचल में दौरे कर रहे हैं मैम।
देखिए, जब इन्होंने पंजाब का इलेक्शन जीता था तो ये बहुत आश्वस्त थे कि हम हिमाचल में भी सेंध मारेंगे, पर जैसे गुब्बारे से हवा निकल जाती है उस तरीके से आप पार्टी में भी कोई बड़ा ना चेहरा है और ना ही कोई बड़े नेता को ये अपनी तरफ ले जा सके। तो आज धरातल पे कुछ नहीं है। ठीक है, एक पार्टी के तौर पे ये इलेक्शन अवश्य लड़ेंगे, पर लोगों का साथ नहीं मिलेगा, लोगों का समर्थन नहीं मिलेगा। अंततः बीजेपी में और congress में ही लड़ाई होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थी congress की प्रदेश अध्यक्ष pratibha singh, जिन्होंने Khabrain Abhi Tak से Exclusive बातचीत की। कैमरामैन जस्सी के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.